प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ के पिछले चौथे सबक में हमने मुल्क की मुश्तरक माशियत, तमाम पाँच साल मनसूबाजात और नई माशी पॉलिसियों के बारे में तफसीली मालूमात हासिल की। अब हम इस पाँचवें सबक तालीमी पेशरफ्त में यानी मुल्क के अवाम को तालीम की तरफ मुतवज्जा करने और राग़िब करने के लिए हुकूमत ने क्या क्या पॉलिसियाँ बनाई, इसके बारे में जानेंगे। और मरदुमशुमारी यानी मुल्क के अवाम की यानी लोगों की गिनती हर दस साल में की जाती है, जिसके आदाद व शुमार से पता चलता है कि मुल्क में कितनी गरीबी और कितनी जहालत है, कितनी इल्म की कमी है। इब्तिदाई तालीम में तख्ता खरिया यानी चौक ब्लैक बोर्ड मंसूबा जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के नाम से चलाया गया। सानवी तालीम यानी सेकेंडरी education के लिए पहले वज़ीर तालीम मौलाना आज़ाद ने यूनिवर्सिटी कमीशन नामज़द किया। उन्नीस सौ बावन तिरपन में मुदलियार कमीशन ने ग्यारह जमा चार का बुनियादी खाका पेश किया, यानी ग्यारहवीं के बाद चार साल का डिग्री कोर्स। उसके बाद कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ में डॉक्टर डी एस कोठारी की सदारत में बनाया गया, जिसमें जे पी नायक नामी शख्स ने बहुत अहम काम अंजाम दिए, जिसके ढांचे में दस जमा दो जमा तीन यानी दसवीं के बाद बारहवीं और फिर तीन साल का डिग्री कोर्स था। कोठारी कमीशन के मुताबिक तालीम के मकासिद में अवाम में समाजी और कौमी एकता यकजहती पैदा करना, समाजी, माशरती और अखलाकी रूहानी इक़दार और तहज़ीब की निगहदाश्त और हिफाजत। नंबर तीन, जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की। नंबर चार, तालीम और पैदावारियत यानी कि बुनियादी ज़रूरियात और ज़रई पैदावारियत। पांचवा है तालीम की जदीद कारी। आला तालीम के लिए 1948 में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की सदारत में जामियाती तालीमी कमीशन बनाया गया। प्यारे बच्चों, इन तमाम निकात के बारे में हम तफसीली वजाहत के साथ मालूमात हासिल करेंगे।